कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव के बाद ये मान चुकी है कि हम दोनों सीट हार रहे हैं, इसीलिए वो हार का ठीकरा कहीं ना कहीं किसी पर फोड़ने के लिए बहाने की तलाश कर रहे हैं और बहानाबाजी लगातार वो बनाने का काम कर रहे हैं। बड़े, सबसे बड़े दल होने का दावा करते रहे हैं या सबसे जनाधार की बात करते रहे हैं, उनके पास अपना एक ऐसा नेतृत्व करता नहीं है जो जन समर्थन हासिल कर सके। चुनाव की प्रक्रिया पर भी सवाल उठा करके स्वयं को ये बताने का कोशिश कर रही है कि हम चुनाव हार चुके हैं। जनता की अदालत में उनका केस गया हुआ था और जनता ने उनको खारिज कर दिया है। अब यह स्पष्ट हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी जनता की कोर्ट से हार चुकी है। निश्चित रूप से हम बड़े मार्जिन से जीतेंगे और इस चुनाव परिणाम के बाद भारतीय जनता पार्टी को इस बात का एहसास हो जाएगा कि हम जनता के चित्त से उतर गए थे, इसीलिए चारों खाने चित्त हो गए।
नमस्कार, live cities देख रहे हैं, मेरा नाम उत्कर्ष है। देखिए, बिहार में दो सीटों पर उपचुनाव जो हुए हैं उसके नतीजे कल आने वाले हैं और देखिए आज चुनाव आयोग के द्वारा एक बड़ा फैसला आया। कुढ़नी जो कि राजद का सीट है, यानी कि राजद के अभी विधायक थे वहां से, उस पर लेकर उपचुनाव की बात सामने आ गई है। पाँच दिसंबर को चुनाव होना है। राजद के लिए एक नया सीट, एक नई जिम्मेदारी। हमारे साथ राजद प्रवक्ता हैं Ejaj Ahmed. सर, राजद के लिए एक नई जिम्मेदारी आ गई है अब कि एक सीट पर और उपचुनाव होना है, आपकी सीट थी, क्या लग रहा है वहां पे क्या होगा?
देखिए, कुढ़नी का उपचुनाव होना है और आज उसकी घोषणा की गई है। उस सीट पर माननीय राष्ट्रीय नेतृत्व, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री लालू प्रसाद जी और श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी मिलकर फैसला करेंगे। Mahagathbandhan के सभी नेताओं से विचार विमर्श के उपरांत वहां से कौन उम्मीदवार होंगे इसकी घोषणा की जाएगी।
अच्छा, ये सवाल भी उठ रहा है बार बार कि दोनों सीटों पर जो उपचुनाव हुए हैं उसका कल मतगणना होना, काउंटिंग होनी है। अब जो BJP है वो दावा कर रही है दोनों सीट तो आप लोग हार रहे हैं, वो दोनों सीट जीत रहे हैं, Gopalganj हो या मोकामा हो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने कल से जो बयानबाजी शुरू किया है और जिस तरह से इल्ज़ाम लगाना शुरू किया है, इससे ही स्पष्ट होता है कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव के बाद ये मान चुकी है कि हम दोनों सीट हार रहे हैं, इसीलिए वो हार का ठीकरा कहीं ना कहीं किसी पर फोड़ने के लिए बहाने की तलाश कर रहे हैं और बहानाबाजी लगातार वो बनाने का काम कर रहे हैं। लेकिन कोई भी बहाना बनाए, उनके जनसमर्थन का पोल खुल गया है, उनके नेतृत्व का पोल खुल गया है और स्पष्ट रूप से लोगों के सामने आ गया कि जो बड़े, सबसे बड़े दल होने का दावा करते रहे हैं या सबसे जनाधार की बात करते रहे हैं, उनके पास अपना एक ऐसा नेतृत्व करता नहीं है जो जन समर्थन हासिल कर सके। इनको चिरौरी करके उधारी में लोगों को अपने साथ जोड़ना पड़ा, लेकिन उनके जोड़ने के बाद भी चूँकि लोगों को पता था कि अपमान करने वाले, अपमानित होने वाले एक साथ जुड़े हैं, लोभी और ठग का यहाँ पर जो संबंध बना है, ये संबंध काम आने वाला नहीं है। इसीलिए आप देखे होंगे कि चुनाव के बाद लगातार भारतीय जनता पार्टी के छोटे से बड़े नेता सिर्फ और सिर्फ ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि कहीं ना कहीं सत्तारूढ़ दल के इशारे पर इस तरह का काम किया गया, जबकि उनको पता है कि ये चुनाव फ्री एंड फेयर हुआ है चुनाव आयोग की देखरेख में, इसमें सरकार की कोई भूमिका नहीं होती है। चुनाव आयोग पर इस तरह का इल्ज़ाम लगा के भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं चुनाव की प्रक्रिया पर भी सवाल उठा करके स्वयं को ये बताने का कोशिश कर रही है कि हम चुनाव हार चुके हैं।
अच्छा, लोभी की बात आप कर रहे हैं, दूसरी तरफ BJP के एमएलसी हैं नवल किशोर यादव, वो तो साफ कह रहे हैं कि पहले नीतीश कुमार खुद ही तेजस्वी यादव को विधानसभा में बोले थे कि अपने बाप से पूछ लो, दादा से पूछ लो, और अब चाचा भतीजा हो गए।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि फ्रस्ट्रेशन भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट रूप से दिख रहा है, ख़ास तौर से ये उप दोनों उपचुनाव के बाद आप देखे होंगे कि सुशील मोदी जी किस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
तो कह रहे हैं कि आप लोग विलय करवाने वाले हैं।
वो वो अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं उस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं जो पूरे राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ताओं की मानहानि का मामला है। और इसमें मैंने बार बार उनसे कहा है कि आप माफ़ी मांगे, चूँकि आपने जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया है, ये भाषा भारतीय जनता पार्टी के नेता ही बोल सकते हैं, दूसरे कोई नहीं बोल सकते हैं। इस तरह की भाषा और अमर्यादित बातें भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया जाना ये स्पष्ट करता है कि भारतीय जनता पार्टी दोनों उपचुनाव की हार की खींच कहीं ना कहीं राष्ट्रीय जनता दल के उन कार्यकर्ताओं के, राष्ट्रीय जनता दल के उन समर्थकों पर उतार रहे हैं जिन्होंने अपने खून पसीने से बिहार के विकास में अपना योगदान दिया है, बिहार को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है और बिहार के अंदर जो स्थिति अपरिस्थिति नफरत का खड़ा कर दिया था भारतीय जनता पार्टी ने, उसको निकाल करके मोहब्बत की राजनीति की ओर ले जाने का जो देश में संदेश गया है, उस संदेश से इनको खींच है और उसी खींच का परिणाम है कि भारतीय जनता पार्टी के छोटे से बड़े नेता इस तरह की आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म। तो सुशील मोदी पे केस करेंगे? हमेशा सुशील मोदी मानहानि करते हैं, आप लोग भी मानहानि का केस करेंगे?
देखिए देखिए, जनता की अदालत में उनका केस गया हुआ था और जनता ने उनको खारिज कर दिया है। अब यह स्पष्ट हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी जनता की कोर्ट से हार चुकी है, जनता के वोट से हार चुकी है, इसीलिए वो कोर्ट का भी सहारा ले रहे हैं और कहीं ना कहीं जनता के बीच में भ्रम की स्थिति भी खड़ा करना चाहते हैं। इस चुनाव परिणाम के बाद भारतीय जनता पार्टी का भ्रम टूट जाएगा।
यानी दोनों सीटों पर जीतना तय है।
निश्चित रूप से हम बड़े मार्जिन से जीतेंगे और इस चुनाव परिणाम के बाद भारतीय जनता पार्टी को इस बात का एहसास हो जाएगा कि हम जनता के चित्त से उतर गए थे, इसीलिए चारों खाने चित्त हो गए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ Ejaj Ahmed, जिन्होंने साफ कहा है कि जिस तरीके का अमर्यादित भाषा का प्रयोग कर रहे हैं सुशील मोदी, बच जाएं और जनता की अदालत ने पहले ही उन्हें ठुकरा दिया। दोनों सीटों पर उपचुनाव पर लेकर भी उन्होंने साफ कह दिया कि दोनों सीटों पर जीतना है और कुढ़नी में जो उपचुनाव होने हैं उसमें भी हमारी जीत तय है। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द कर ले। बहुत बहुत धन्यवाद।